सर इंडियन सिनेमा के सबसे बड़े सुपरस्टार शारुक खान और सल्मान खान की दो फिल्म में अगले साल आने वाली कौन से चलेगी टाइर त्री पठान देखें मैं तो समझता हूँ दो नहीं चलने वाली इसमें कोई दो राए नहीं है मैं समझता हूँ मुझे इस काफी जादा शोरूम इस बात को लेकर मतलब मैं कहूँगा इवन 99 परसंट शोरूम के दोनों फिल्म में जबर्दस चलने वाली जबर्दस बोल रहा हूँ नॉर्मल भी नहीं है ना जबर्दस चलेंगे इसी मेरी उम्मीद है लेकिन देखें पठान का फिर भी कईफी जादा बा पर अगर ऐसा कर भी दिया आता तो उसमें कहीं न कहीं आपको डाउटफुल चांस आपके दिमाग में आएंगे अगर आप दोनों फिल्मों की परफॉर्मस सिंगल सिंगली सोची आप आप इंडिविजुली सोचेंगे तो आपको लेगा कि हाँ या पठान हो साद इसा हो या कम चले या फ्लॉब भी हो सकती है लेकि टाइगर को लेकर आपके दिमाग में कभी यह चीज आएगी नहीं आएगी को टाइगर तो सफा अलगी होने वाली और टाइगर का नाम क्या ही होगा फिर बोलने की ज़रत नहीं है हलांकि फिल्म को रिलीज होना में काफी लंब मेरी ये उम्मीद है मुझे ऐसा लगता कि पठान भी बहुत जबर्दास होने वाली पठान जल्दी रिलीज को तयार है हम सब भी मतले एक तरस हमारी वेल विशेज भी है कि जल्दी चले फिल्म अच्छी चले वो बड़िया रिस्पांस देखने को बिलेगा इंडिन सिनेम होगी लेकिन मैं समझता हूं मजा आजाने वाला पठानी जल्दी चलो फिर टाइगर तो आगी तो बावाल मचा नहीं मचाना सलमान खान के साथ देवाली पर ब्लॉकबस्टर होगी